तीन गंटे की मशकत के बाद वन विभाग ने सुरक्षित पकड़ा पैंथर लोगों ने ली चेन की सास। डुंगरपूर जिले के सागवडा में पैंथर मिलने की खबर के बाद मोके पर भाड़ी मात्रा में बीड पहुँच गई। सुचना मिलने के बाद मोके पर वन विभाग के कर्मचारी अधिकारी भी पहुँचे साथ ही पलिस प्रसासन और स्थानिय प्रसासन भी मोके पर पहुँच गया वन विवाग के योगेश पुरोहित की सूजबूज और मुस्तेदी की वज़ा से पैंथर को सकुशल पकड़ने में कामियाभी हासिल हुई इस कारिय में नरेश चिता नगरपली का करमचारी का भी सरानिय सयोग रहा योगेश पुरोहित की अनुसार पैंथर को पकड़ने के लिए जैसी भी से लकड़िया हटाई गई और सडक के आगे वाले छोर पर लगे बड़े गेट को खोल दिया गया ताकि अगर पैंथर बाग जाये तो शाहर की तरप नहीं गुसपाए उन्होंने जाल बिचा कर जैसे ही पैंथर लकड़िया हटाने के बाद बाहर आया तो लपकते हुए पैंथर को साकुशल पकड़ लिया और सुरक्षित वन विबा की टीम लेकर वन विबा के कारेले पहुंची उन्होंने कहा कि पैंथर को साकुशल जंगल में छोड़ दिय जाएगा जाएगा